नमस्कार दोस्तों आप शबीका बहुत बहुत श्वगते माकर राश्षी वालों दोस्तों आपके जून काल के चलते फिरते काल है यह एक इंशन जे दोस्तों समय रिशी ने आप अपने जूनकाल से यह डाले वरना यह बात तो आप भी जानते हैं कि इस इंसान से आपको कोई भी लाब होने वाला नहीं है इस शिप आपको हानी होगी आपके जूनकाल में शिप इन से समझचाई आएंगे दोस्तों यह तो आपको पता है कि आपके जूनकाल में किसे के वज़शे समझचाई आ रही है लेकिन दोस्तों यह आपको पता नहीं है कि कौन सा इशाव व्यक्ति है जिनकी वज़शे आपको मुश्यूतों का शामना करना पड़ता है जे दोस्तों अगर आप उन्हें जान जाएंगे और उन्हें अगर आपने जुनकाल से निकाल देंगे तो दोस्तों ये आपके लिए शब्से बड़ी बुद्धि माने होगी जे दोस्तों इसलिए आज के इस वीडियो को आप बिल्कुती मिश्णा करें और शुरू से लेकर अंति तक जरूर दिखेगा तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको उपाई भी बताएंगे शाती इनके हटने के कौन से रास्ते हैं कोन सी उपाई को अपने आजमाने होगे शाती नहीं हटाने के लिए आपको कौन से चित्रों को लिकर शावजण विरेन होंगे इन रिज साल के साथ साथ आपके उनकाल में क्या-क्या बदला हो आएंगे घर के माहल में पारुजुन में क्या-क्या शुदार होंगे इन्हें शबी की विश्तरी जनकारी देंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल इमिशना करें और शुरू से लेकर अंदर तक जरूर देखेगा यह दोस्तों उसे पहले जोविवक्त वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जय मात्या दे लिखेगा गुरुजी का शीर दासिर बात प्राफ करेगा तो मित्रों जरूर लिखेगा और यदि आप चनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्र करता है दोस्तों यश में कुछ नया शुरू करने के लिए श्रमय नुकुल है आपकी मेहनत वापिर पर्याशों के आर्थिक प्रिणाम शामने आएंगे दोस्तों विवाय यूग लोगों की किसी अच्छे रिस्ते से मदित बातचेत शुरू हो सब्सक्राइए इसको प्रा कोड़ाशा उदाश हो सकता है इसको प्रां दोस्तों आपके लिए जो समय होगे पैसे का योगत तरीके से इस्तुमाल करना आपको यश में सिंखना होगा फिलाल दोस्तों आपको पैशे की कमी महसूस हो सकती है फिर भी आपके निरले दवारा प्रस्तिति में आप करके रिक्ष लेने के आफशकता होंगी फिससे सम्मदित कोई भी रिक्ष लेने शुर्ष में आप परहज करें यह आपके लिए वैतर होंगे इसको प्राइब दूस्तों यह में आपके लिए करेंगे दोस्तों परतिश्टिट लोगों से मेल बढ़ेगा इसको प्राइब दोस्तों किसी भी उजनाब पर जो है कारी करने से पहले उस पर अच्छी तरह से यह में सोच पिजार करना आपके लिए आउश्व होगा कोई दुखत समचार मिलने से जो है कुछ समय के लिए पर नकार्तम विचारों को दूर करने की कुछ करें यह आपके शमस्या काहल होगा इसको प्राइब दोस्तों आप अपने आत्मबल दोरा जल्दी भावनाओं को भी काबू में कर लेंगे दोस्तों यह जो आपके लिए शमय होंगी दोस्तों मुल्यवान वस्तों को शमाल कर रखने की आवशकन वोगी दोस्तों आपके लबरवाई की वजशक्izing कुई महत्मुन दास्तावmiş यह फिर वस्तु यह शमय खोशक्ती है दोस्तों जिसके दौरा आपको अंको मानस्री ख्लेश दोस्तों विद्यार्थियों को अपनी नोकरी शमंदी किसी छेतर में इंट्यूरिव में शबलता की योग बन रहे हैं। दोस्तों इसलिए पूरी मेहनस शी प्रयाश करें। ये आपके लिए वैतर होंगे। इसलिए दोस्तों यश में आपके दौरा लिए गए निरले के बारे में बार बार सोचकर आप अपना कनफिजन बना सकते हैं। इसलिए दोस्तों अधिकतर विचार के करण किसी एक पर निरले कायम करना आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा। इसलिए दोस्तों यश में आ ना आपके लिए बहुती महत्मुन रहेगा इसको प्रांद न्यास फुम्य आपके लिए से महनँगे। दोस्तों आप स twisted काैशी कारियों में व्यस्त रहेंगे। दोस्तों किछ धार्मिक आयजन की भी योगणा बनेंगी। दोस्तों कोई रूट्य ship payment बिलने शिय आर्थिक शमस्या काफी हद तक हल हो सकता है तुस्टों यह शमे घर में बजर्वों का अश्रुबाद वह पिर श्योग आपके मनवल को और अधिक मजूद करेगा इसको प्राइद दोस्तों यह शमे दोस्तों और वेर्थ की कामों में अपना श्रुमे को नश्च की तरके इसको प्राइद दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे फिलाल परस्ति आपके लिए उतना अनुकुल नहीं है जितना आप सुच रहे हैं इसलिए दोस्तों अपने इक्षा सकती को और अधिक पर्वल बनाकर पस्तिती का श्रुश्वना करने की आवशक्ता होंगी अपना निरले गलत होने का दर आपको आगे बढ़कर रोकश रखता है। अपने शोच रखें थे यानि दोस्तों निरली लेने में आप असहज महसूस करेंगे। अपने काम पर अधिक ध्यान दें दोस्तों क्योंकि कोई गलती आपके लिए परिशानी का कारण बन शकता है। दोस्तों ये शोच में आपके केरेर के लिए जो समय होंगे। दोस्तों अपने निरलियों को ही प्रातमुकता दें। नोकरी पैशाविक्तियों को उच अधिकारियों की नराजगी शेहन करनी पर सकती है। इसको प्राण दोस्तों ये शोच में आपके केरेर के लिए जो समय होंगे। दोस्तों वाई शाय में अभी वर्तमान प्रिस्तियों का प्रवाव बना रहेगा। अगर किशी परकार का निवेश करने की योजना सोच रहे हैं तो दोस्तों उस पर कारी को जो है गंभिरता से अंजाम दें। ये शोच में इसके बेहतरी रिजल्ट भी आपको प्राप्त होंगे। नोकरी में अभी नई शमाने मिलने की उमीद बन रहे है। इसको प्राप दोस्तों ये शोच में अगर आपकी लव लाइप के लिकर बात करें तो दोस्तों ये शोच में प्रति पद्नी का आपसे सयोग घर के वातारण को शुहाद पूर्ण बना कर रखेगा। प्राप दोस्तों किसी विप्रित लेंगी व्यक्ति की वज़ाशे जो आपकी मान आने होई हो सकती है। ये शोच में इस बात का भी ध्यान रखें। इसको प्रांदी दोस्तों यह शुमें आपके लव लाइप के लिए उस्यमें होंगे। आपके प्रेम जूर के लिए उस्यमें होंगे। गर की वैस्ता को उचित बनाए रखने में जिवन शाथी का पूर्ण शयोग रहेगा। प्रंदू पेरेम शमंदों में गलत फेमिया की वज़े से कुछ दूरियां भी आशकती है। दोस्तों याशो में लव लाइब आपके जिवन का महत्पून हिशा भी बन शकता है। चार भी उपर सकते हैं। याशो में मेटेशन पर ज्यादा ध्यान दें। यह आपके लिए आवश्यव होंगे। याशो में आपके श्वास के लिए जो समय होंगे। गिरने या फिर वहान आदिस से चोट लगने जिसी आशंका भी बन रही है। इसलिए दोस्तों याशो में बहुत अदेख शावधिनी बरतने की भी जरुत होंगी। इस करवान दोस्तों याशो में श्वास जो है बदलते मोश्रम की वज़शे गले में एक्शन इंफेक्शन और खांसे जुकाम से दिक्कत रहेगी। लपरवाई पेलकुल ना बढ़ते हैं और अपना इलाज कराएं। इसे दोस्तों आपका आर्थिक सिधी जो है और भी बहतर होंगी। दोस्तों याश में आपको कौन से महत्पुन उपायों को करना चाहिए। दोस्तों आपको बढ़ा दें कि याश में आप गवू, लोचन और तगर शवी थोड़ी-थोड़ी मात्रा में लेकर एक लाल कपड़ में बांद कर पूजा के स्थान पर रखें। स्विवजी की किरपाशे आप पर किये दे शमस्त जादू टोने का परभाव शमाप्त हो जाएगा। और दोस्तों अपने कारियों में भी आगे बढ़ पाएंगे। अपने जोन में शबलदा को भी इन से प्राद कर पाएंगे। आपके आगे आने वाले शवी बाधायों क खत्म होंगी। तो दोस्तों यश में आप इन उपाएंगे को कर सकते हैं। यह आपके जिवन के लिए और आने वाले भाईश के लिए बहुत थी महत्पूर शाबित होंगे। और शादी दोस्तों और अशेह अधिक जानकारें के लिए आप मारे चैनल को भी करें वीडियो को देखते हैं लाइक करें शेयर करें। धन्यवाद।